Starting from Anil's house, Anil के घर से चलना स्टार्ट किया है पीटर ने। Peter first goes 50 metre south. तो अनिल का हाउस हम लिख लेंगे, पहले ड्रॉ करेंगे, थोड़ी बहुत ड्राइंग आपकी इसमें अच्छी होनी चाहिए और डिस्टेंस की समझ आनी चाहिए। तो स्टूडेंट ये है डायरेक्शन, ये है ईस्ट, ये है वेस्ट, ये है नॉर्थ और ये है साउथ। ओके, अनिल का हाउस है, ठीक है। सो ये है अनिल्स हाउस। यहाँ से चलना स्टार्ट किया पीटर ने, 50 मीटर साउथ गया, साउथ नीचे में है तो ये 50 मीटर यहाँ पर आ गया। फिर 75 मीटर वेस्ट गया, वेस्ट इधर है, अब 50 से बड़ा ही होगा, यहाँ तक अप्रोक्सीमेट 50 आया होगा तो ये होगा ही 75। सो 75 मीटर चला वेस्ट की तरफ। 62 मीटर नॉर्थ, नॉर्थ ऊपर है तो ये 50 तक तो आ ही गया होगा, ये ऊपर थोड़ा सा 62 मीटर, 62 मीटर नॉर्थ की तरफ ऊपर में। फिर फाइनली 40 मीटर ईस्ट में, ईस्ट राइट साइड में है, सो ये ईस्ट, अ, कितना गया 40, तो 75 से छोटा ही होगा, ये होगा 40। और पहुंचा वो सलीम के हाउस पर। तो find the direct distance between Anil's and Salim's house. So Anil और सलीम का जो हाउस है इसमें डायरेक्ट डिस्टेंस है। ये फाइंड आउट करने के लिए स्टूडेंट हमको पहले हम पॉइंट्स लिख लेंगे, ए बी सी डी, यहाँ पर दे देंगे ई, ठीक है। सो ये ड्राइंग है, ये ड्राइंग को आपको निकालना ही पड़ेगा, आप पेंसिल का यूज़ करना। सो मार्क्स या तो मार्क, सिर्फ mark the points as A B C D E as shown in figure, as shown in figure. अब ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकता मैंने तो इंग्लिश का पैसेज ही हो जाएगा। तो फिगर में जैसा बताया है वैसे हमने मार्क कर लिए, उसको नाम दे दिए A B C D E. Construction करेंगे हम थोड़ा सा, कंस्ट्रक्शन क्या करेंगे हम, so extend D E and B A, D E और बी ए को ऐसे एक्सटेंड करो, यहां पर दे देंगे F, such that, such that they meet at point F. ऐसे एक्सटेंड करोगे जैसे समझो वो एफ यहां पर मिल रहे हैं। ओके, now Quadrilateral F B C D is a rectangle. अब ये रेक्टेंगल क्यों हुआ? क्योंकि देखो स्टूडेंट डायरेक्शन जो है कभी भी 90 डिग्री रहते हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ एक में को परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर है यानी कि राइट एंगल है तो वह स्क्वायर भी हो सकता है बट इक्वल साइड थोड़ी देकर है, तो रेक्टेंगल तो है ही। सो ये अगर रेक्टेंगल है so B C is equals to D F हम ले सकते हैं, B C is equals to D F, और ये कितना होना चाहिए 75। So opposite sides of rectangle, rectangle के अपोजिट साइड से इक्वल ले सकते हैं ना हम, है क्या नहीं? मन से थोड़ी लिख रहा हूं मैं, वो तो रेक्टेंगल के अपोजिट साइड इक्वल होती ही है। सो नाउ डी एफ की वैल्यू नहीं चाहिए हमको, ई एफ की चाहिए, but E F is equals to D F minus D E, क्योंकि इसका रीजन देंगे हम D dash E dash F, D और एफ के बीच में पॉइंट ई है कहीं तो भी। सो डी एफ कितना है 75, ये निकला। डी ई कितना है 40 मीटर, सो 75 में से 40 माइनस करो 35 मीटर, ये मिला ई एफ, ये हमको काम में आने वाला है 1। उसके बाद में C D is equals to B F, ये भी अपोजिट साइड्स ऑफ रेक्टेंगल। अगर ऐसा होगा तो फिर से इसको इक्वल टू, ये तो देना भूल ही गया मैं, 62, ओके। और ये भी अगर 62 है बी एफ, तो ए एफ कितना होगा, A F is equals to B F minus B A, इसका रीजन देख देंगे हम B dash A dash F, okay. So B F कितना है 62, बी ए <clears throat> कितना है 50, यानी कि ये आया 12 मीटर जो आया ए एफ, ओके। अब दो चीजें मिल गई स्टूडेंट, 35 और 12। अब बचा ये, ये है 90 डिग्री, पाइथागोरस थ्योरम लगा, आंसर खत्म। So now in triangle E F A angle F is equals to 90 degree, hence by Pythagoras theorem A E square is equals to E F square plus A F square. So 35 square plus ट्वेल्व स्क्वायर, थर्टी फाइव का स्क्वायर कैसे निकालना है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थ्री है बचा हुआ, थ्री के आगे का नंबर क्या है फोर, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, one thousand two hundred twenty five plus twelve का स्क्वायर है one hundred forty four, five plus four nine, four plus two six, one plus two three, one अकेला है one thousand three hundred sixty nine, ये आया ए ई का स्क्वायर। सो ए ई कितना है one thousand three hundred sixty nine, ये one thousand two hundred twenty five से बड़ा है, इसका मतलब थर्टी फाइव से बड़ा नंबर होना चाहिए। वंस प्लेस में क्या आना चाहिए सेवन, तभी तो फोर्टी नाइन बनेगा, इसलिए थर्टी सेवन का स्क्वायर हो सकता है। थर्टी सेवन का स्क्वायर हम फाइंड आउट करके देखेंगे, सेवन का square forty nine, four carry, seven three ज़ार twenty one, twenty one two ज़ार forty two, forty three, forty four, forty five, forty six, फिर से आया फोर कैरी, थ्री का square nine, nine plus four thirteen, आया one thousand three hundred sixty nine. तो ये है थर्टी सेवन का square. So A E is thirty seven metre. So hence the direct distance between Salim and Anil's house is 37 meter. 37 meter ये उनके बीच में का डायरेक्ट डिस्टेंस था।